ततकाल न्यूज लाइफ के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन प्रिस कीजिए नमस्कार मैं हूँ सोनीका और आप देख रहे हो ततकाल न्यूज लाइफ संगम नगरी प्रयाग नगर जीले के नवाब गन स्थानक शेत्र में शुक्रवास वर डबल मडर से आसपास के इलाकों में संसनी फैल गई मा और बेटी की अग्याद बदमाशों ने निर्मम हत्या कर दी मा और बेटी के सिर और गले में गंभीर चोटों के निशान है जानकारी के मुताबित घर का सामान भी भिखरा हुआ था पुलिस का कहना है कि प्रतंदुष्ट्या मामलया लूट और हत्या का लग रहा है प्रयाग राज में डबल मडर की घटना से इलाके में हड़कम मचा हुआ है वही एक वर्ष की मासिम बच्ची को हत्यारों ने सही सलामत छोड़ दिया आईए देखते हैं पूरी खबर क्या है वर्षिय अंजली सरोच वह उसकी आठ वर्षिय पुत्री संजीवनी सरोच के गले और सीर पर गंभिर चोट के निशान मिले हैं जानकारी के मुताबित मा बिटी गुरवार की रात घर में बरामदे में सो रही थी तबी बदमाशों ने हमला किया दोर हत्याकांड से इस संसनी खेस वार्दात को किसने और कैसे अनजाम दिया ये अभी तक नहीं पता चला है सुबह घटना की जानकारी मिलने पर पुलिस के कई आला अफसर, फिंगर प्रिंट्स, फॉरेंसिक एक्सपर्ट और डॉक्स क्वाइट्स के साथ मौके पर पहुचे हाला कि अभी तक कातिलों के बारे में कोई सुराग नहीं मिला है कि ठाना नवाब गंज काम मस्निक खेतर का मामला है पुलिस को यह सूचना प्राप ठोई थी कि जो वैक्टियों की गला काट कर हतिया कर दी गई है इस पर ततकाल पुलिस द्वारा घटना का नेक्शन सल किया गया है पुलिस द्वारा घटना के नेक्शन सल किया जा रहा है बाड़ी को पोस्माटम हेटी भेजा जा रहा है और अब विदिक कारवाई की जा रही है अब इस घटना का कारेंट पता नहीं चल पाया है गल्ज भी इसका खिलाता हूँ सरे जानकाजी गल्ज वाड़ी तो चार पायिया थी और एक पर बाड़ी में लिए क्या परत्या की गई या अलग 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 की गई इन सब भी बिंदों पर अभी जांच की जा रही है जो भी कारवाई होगी वो की जाए या गलारे तक या एक की गटा की गटा की गटावी जाए